वाह ग्रुजी का खलसा, वाह ग्रुजी की फते, तुसी वेख रहे हो कथा गुर्बानी विचार, प्यारी सासंग जी, कदे कदे ऐमें लगदा है, अच्छाई दा जमाना ही नी रहा। असी किन्नावी चंगा करिये दूजे नाल, पर दूजे सादे नाल चंगा नी कर दे, सारे आदा पढ़ा करके वी सानू दोखी मिल देने, अते जो लोग दूजे नाल बुरा कर देने, ओना नाल चंगा ही हुंदा है, ओ बहुत खुशने अपनी जिंदगी विच, चंगे लोक अपने कोल रखना चौंदे हो जो तो हादे नाल बुरा कर देने जा जो तो हादे नाल चंगा कर देने किन्ना लोकां ते विश्वास करोगे किन्ना नाल प्यार करोगे जो तो हादे नाल चंगा कर देने जा जो तो हादे नाल बुरा कर देने हर मनुख चंगे मनुख दी तला विच है कदे कदे लगदा है कि सब कुछ गल्थ हो रहा है जो बुरे लोक ने ओह बहुत चंगी जिंदगी जी रहे ने पर चंगे लोकां दी जिंदगी विच बड़ा दुख है एक पुजुर्ग औरत सी उस दियां दो छोटियां छोटियां कुडियां सन ओर जिमे किमे करके कम करके ओना कुडियांनों पार दी सी एक कुड़ी चार साल दी सी अते दुजी दो साल दी उना देकार एक संत आए ओ संत ने जदों ए सब कुछ वेख्या आता बड़ा गरव होया उनानो बुजुर्ग ओरत उते के इस उमर विच्वी ओ एना कष्ट पुगत रही ये किना काम कर दी ये बच्चियानों पालन लई ओ संत गरव दे नाल नाल मानच दुखी विसन के ए उमरता बैक ए खान दी सी पर इस औरत नो एनी मिहनत करनी पै रही सी ओ संत निराश जहे होके चले गए कुछ दिना बाद ओ संत जी फिर उस गलीचों गुजरे ता पता लगा ओ बजुर्ग औरत अकाल चलाने कर गई सी वस संत नो रबत बड़ा गुसा आया के ओ परमातमा दुणिया नो चलाऊना जानदा ही नहीं जिना लोकां दी कोई जिरुरत ही नहीं हुन दी ओ किना किना जीन देने इना छोटियां बच्चियां दा होर कोई नहीं है फिर भी परमातमा ने एगदा कीता है एक ही सहारा सी इना बच्चिया दा पर मातमा ने एवी खो लिया है इना तो ओ गुस्थे नाल पड़िया रब नो कैन लगा के रब जी तो हनू दुनिया चलाउनी नहीं यूँदी सारा को ज़ उल्टा पुल्टा चाल रहा है ओ दो बच्चिया जिना नो बजुर्ग औरत पाल रही सी तुसी ओना दा सहारा भी खो लिया है जिना दी जिन्दगी दा कोई अर्थ नहीं ओ किना जीन दे हन पर ओना बच्चिया नो ओना दी लोड सी हुन ओना बच्चिया दा की होएगा तुसी अपनी मन मर्जी कर दे हो तरती ते आओ उना नू वेखो कियो कि में जेंदे हन रब जी कैन लगे तुम मेंनू कोज भी कैन तो पहला एक वार फिर जा ते जाके उना दो बचिया नू वेख के आ संत बड़ा गुसे विच सी पर रब दी गल सोनके फिर उना दे कर गया ते उसने वेख्या कि ओ दो में बचिया उत्थे नहीं सी ओ बहुत दुखी होया कि उना बचिया नार की हो गया उसने किसे गवांडी को लो पुछया कि ऐच्थे दो बचिया रही दिया सी ओ कि थे गया उस गौनडी ने दसी आ कि ओ दून्नों बच्चीयां बढ़ियां दुखी सी शेहर दी रानी एजदर दी जा रही सी इनना बच्चीयां nू दुखी वेक के उस नू दया आ गई उस ने उन्ना दूना बच्चीयां नू गोद ले लिया हुनो दोनो बच्चियां राजकुमारियां बन गईया हन संतनु ए सुनके समझ आया कि ओर जो चीज सानु गल्ट विख दी है ओदे पिछे भी कोई कारण हुन्दा है सानु लगदा है कि साधे नार एमे क्यों हुन्दा है असी कदे किसे दा बुरा नहीं कीता फिर भी सानु दुख क्यों मिल देने पर इस दे पिछे भी कारण हुन्दा है कोई राज हुन्दा है कि प्रमात्माने साधे लिजरूर कोज न कोज चंगा सोच्या होएगा कई वार सानु लगदा है कि साधे नार सारा कोज गल्ट ही हो रहा है पर असी पवेक नहीं वेक सकते साधा दिमाग बहुत छोटा है जो समने देखदा है बस ओही साच लगदा है उस विच ही उल्ज के रह जानने हां असी असी कदे ए सोच ही नहीं सोच पौन दे कि एदे विच कुछ चंगा भी हो सकता है समा चाहे जिमेदा भी आ जाए उस समय चों बहर सानू पर मात्मा नहीं कड़ना है गल ए नहीं के तुहादे जीवन विच सोख है के दुख गल ए है के तुहादे जीवन विच सकून है जा अशान्ती है जे तुहादे दिल विच साच है तुसी गल्ट नहीं हो फिर तो हाडे नालवी कदे कुछ गल्ट नहीं होएगा जीवन मेंच जदों में कोई दुख जहां परशानी आवे कदे ना डरो बस एक गल जरूर याद रखो कि उस परमात्माने साडे ले जरूर कुछ सोचया होएगा जे विश्वास साडे दिल वेच आ जाए कि ए जो दुख जा परशानी जो आई है ए साडे सोने पर विख लई है फिर सानू कोई भी दुख वड़ा नहीं लगेगा अते असी हर समय खुश रहना सिख जा मांगे वाह गुरू जी का खालसा वाह गुरू जी की फते